अयोध्या में श्री राम जन्म स्थान पर विराट मंदिर के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिलान्यास किया और इस अवसर को एक विशेष अवसर, एक विशेष संदेश देने वाले अवसर के तौर पर पूरे भारत में जितने जो मंदिर हैं, मठ हैं या ऐसे जो स्थान है, अधिष्ठान है, वहाँ इस राम के आदर्श को सामने लेकर के राम राज्य उत्सव मनाया जा रहा है। मेरे साथ हैं माननीय सूबेदार सिंह जी। आप धर्म जागरण विभाग के इस क्षेत्र मतलब बिहार और झारखंड के प्रमुख हैं। इनके इस अवसर को वे कैसे यादगार बनाना चाहते हैं और कैसे राम के आदर्श को जन जन के हृदय में स्थापित करना चाहते हैं, इस संदर्भ में हम बात करते हैं। सूबेदार सिंह जी, आपका स्वागत है। राम मंदिर को लेकर के, राम मंदिर निर्माण के बाद जो काम आप लोगों ने शुरू किया है, जो राम राज्योत्सव के माध्यम से, उस पर उसके बारे में आप विस्तार से हमें बताएं।
वास्तव में जिसकी कल्पना कभी महात्मा गांधी ने किया था, वैसे मैं बहुत गांधी जी के विचारों से सहमत हूँ नहीं हूँ अलग विषय है, लेकिन ram rajya जो है ये उनकी बहुत ही महानतम कल्पना है। तो ram rajya क्या है? तो उस युग में आज जैसे मंदिर है वैसे उस युग में भी मंदिर थे, और राम ने जिसकी कल्पना किया था तो कोई बेरोजगार नहीं होता था, सब रोजगार युक्त थे, सबको सब काम की सुविधा थी। और वह फिर से वास्तव में ये शुरू होने वाला है, क्योंकि हम सारे लोग देख रहे हैं, कभी-कभी लोग कहने लगते हैं कि मंदिरों में क्या होता है क्या नहीं होता है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मंदिरों में पुनः जैसे पहले मंदिरों के अंदर गुरुकुल चलते थे, जैसे पहले मंदिरों के अंदर संस्कार युक्त मंदिर हुआ करते थे, आज वह चीज़ें पुनः शुरू हुई हैं। मेरे पास अभी-अभी सूचना आई है कि सासाराम के अंदर बोध गया मठ जो है एक बहुत बड़ा गुरुकुल चलाने वाला है। ऐसे मेरे पास सूचना है कि ये दुलारपुर मठ है यहाँ का बेगूसराय के अंदर, वहाँ भी इस प्रकार के काम शुरू हो रहे हैं नए नए स्थानों पर। और जहाँ आप बैठे हैं ये भी धर्म जागरण का केंद्र है, ये भी हनुमान महावीर मंदिर बन रहा है। और यहाँ पीछे गरीब बच्चों का जो है, जो मुसहर जनजाति में दलित जाति है, उसके बच्चों का छात्रावास चल रहा है, चलने वाला है। लेकिन वो कैसे चलने वाला है? तो वास्तव में सबको जो है, वास्तव में जो भारतीयता है, वह सबको सिखाना है। तो क्या सिखाना है भारतीयता में? भारत क्या है? तो बिना मठ मंदिर गुरुद्वारे के भारत की कल्पना करना मुश्किल है। और उस मठ मंदिर में संस्कार युक्त बालक तैयार हों, उसके लिए गुरुकुल आवश्यक है, जहां वेदों की ध्वनि होगी, जहां गीता पढ़ाया जाएगा। और राम का चरित्र कैसा था, तो वास्तव में राम का जैसा चरित्र था वैसे बालक का निर्माण करना, यह वास्तव में अब शुरू, अभी दशहरा चल रहा है और जगह जगह मंदिरों में, ठीक है कि कोरोना के नाते सरकार ने बहुत सारे भीड़ को रोका है, लेकिन इसके बावजूद मंदिरों में जब जाएंगे तो आपको उस राम की कल्पना आपको ध्यान में आएगा और सबके मन में वास्तव में राम मंदिर निर्माण को लेकर जो चार सौ वर्षों से जो मन में टीस थी, वो हिंदू समाज वास्तव में वो चार सौ वर्षों की जो दुख की घड़ी थी, जो संघर्ष था, वो सफलता आज जो है मिली है। हमें ऐसे सफलता नहीं मिली है। ऐसा भी नहीं प्रधानमंत्री ने ऐसे आकर वहां कर दिया, नहीं, संघर्ष के बाद जो विजय मिली है वह प्रधानमंत्री ने वास्तव में वहां साष्टांग प्रणाम करके संपूर्ण विश्व को बताया कि नहीं, ये भी एक धर्म है और ये दुनिया का उच्चतम मानदंड रखने वाला हमारा धर्म है। इसलिए वास्तव में प्रधानमंत्री जो है हमारे धन्यवाद के पात्र भी है। आज सारे विश्व के अंदर प्रधानमंत्री जाते हैं तो कहीं भी जाते हैं तो अपनी वो वेशभूषा नहीं छोड़ते हैं। कहीं मंदिर है तो वहां जरूर जाते हैं। और जहां मंदिर तोड़ने का काम शुरू हुआ, भारत के प्रधानमंत्री ने वहां मंदिर की नींव रखी। वास्तव में इसलिए भी हमारे प्रधानमंत्री धन्यवाद के पात्र हैं।
ये राम राज्योत्सव जो मनाया जा रहा है मंदिरों में, छोटे मंदिरों में, तो इसका क्या लक्ष्य है इस प्रकार के आयोजन का?
देखिए, पुरानी नींव नया निर्माण। हम अपने पुराने तंत्र को, हम अपने पुरानी संस्कृति को पुनः पुनर्जीवित करेंगे। मैं अभी एक चैनल पर देख रहा था तो केले के बारे में चर्चा आ रही थी, केले में क्या-क्या फायदा है। तो वास्तव में आज कैसा है, जो एलोपैथी डॉक्टर है वो जो है अगर दाहिनी आंख का डॉक्टर है तो बाईं आंख नहीं देख पाता है, हाथ का डॉक्टर है तो पैर नहीं देख पाता है। लेकिन हमारा जो वैद्य है वो नाड़ी पकड़ता है तो सभी रोगों को जो है वो बता देता है और ऐसे तीन विधाओं में वो करता है। तो हम जो पुरानी चीज़ें हैं जिसके नाते मनुष्य मनुष्य कहलाता था, हमारी हमारी माँ जो है बचपन में बच्चे को क्या सिखाती है, बेटा चींटी को चारा देकर आ। इसका मतलब चींटी के अंदर आत्मा भी है और चींटी को भूख लगती है, ये हमारी माँ बताती है। इस राम राज उत्सव के माध्यम से हम मानवता की पराकाष्ठा को बताना चाहते हैं। हम जो है उस गाय को, जल को संरक्षित करना चाहते हैं। हम उस वनस्पति को जो सारा पर्यावरण को ठीक करती है, हम उसे ठीक करना चाहते हैं। ये सारे विषय जो है वास्तव में इस राम जन्मोत्सव में है।
राम राज्योत्सव मनाया जा रहा है बिल्कुल मतलब सामान्य तरीके से, लेकिन जितना प्रचार होना चाहिए था, जैसे कोई काम होता है तो इसका प्रचार होना चाहिए, तो इसका प्रचार आप लोग क्यों नहीं करते?
वास्तव में प्रचार तो होना चाहिए। इधर थोड़ा कोरोना के नाते हम सारे लोग जान रहे हैं कि सरकार ने कुछ सीमाएं बांधी हैं और अब हमारा समाज कैसा है, बहुत अनुशासित समाज है। अनुशासित समाज होने के नाते हम सरकार के कुछ चीज़ों का उल्लंघन नहीं करते हैं, लेकिन आम जनता जो है उसको ठीक प्रकार से कर रही है। सोशल मीडिया पर कुछ लोग प्रचार भी कर रहे हैं, लेकिन वास्तव में जैसा हो रहा वो नहीं हो पा रहा, वो अगले वर्ष से होगा। इस साल कोरोना के नाते वास्तव में हम लोगों ने, चूँकि हमारा समाज तो बहुत अनुशासित समाज है, हम संविधान को ही मानते हैं, वो लोग जो संविधान को नहीं मानते हैं वो कुछ नहीं मानते हैं, हम वैसे नहीं हो सकते, क्योंकि ये हमारा देश है, हमारे देश कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। हम सरकार अनुशासित लोग हैं, सरकार की बात मानने चाहिए, संविधान मानना चाहिए, इसलिए हम लोग वास्तव में इस प्रकार का प्रचार जो है वो नहीं कर रहे हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कार्यक्रम नहीं हो रहा है, इसका मतलब यह है कार्यक्रम हो रहा है, लेकिन वो बहुत हाई प्रोफाइल नहीं हो रहा है, जन जन तक हो। हमारे यहाँ तो नवरात्र में पूरा नौ नौ दिन का व्रत लोग रहता है, सब घरों में पूजा हो, यहाँ भी हवन हुआ है, तो ऐसा नहीं कहीं नहीं हुआ है, लेकिन वास्तव में उसका प्रचार प्रसार जैसा होना चाहिए वास्तव में उसके कोरोना के नाते उसको रोका गया है। ये आपने पूछा कि बहुत सामान्य तरीके से प्रचार प्रसार नहीं हो रहा है। मैं कुछ घटनाओं को बताना चाहता हूँ। किशनगंज जिले के अंदर हम सभी जो लोग जानते हैं कि हमारा जो हिंदू है वो दलित और अति पिछड़े समाज से है और वहाँ पर केवल 22% ही हिंदू है। इसके बावजूद जब वहाँ पर 5 सितंबर को भूमि पूजन हुआ, उस समय जो है बाइक से हजारों नौजवान ओम का झंडा लगा करके पूरा घूम रहे थे। मैं अभी गया भी था उधर जो है, तो मैंने पूछा तो उन्होंने बताया कि दशहरे पर भी कोई मंदिर छूटने वाला नहीं है जहाँ पर हम लोग ओम के झंडे नहीं लगाएंगे, जहाँ पर पूजा नहीं होगी, जहाँ पर यह कार्यक्रम नहीं होंगे। वास्तव इस प्रकार का जो है दलित पिछड़े अति पिछड़ों में जो राम के नाते स्वाभिमान की भावना पैदा हुई है वह वास्तव में कल्पनातीत है।
राम जन्मभूमि पर भव्य राम मंदिर निर्माण को इस रूप में देखा जा रहा है और संयोग ऐसा है कि वैश्विक महामारी भी है, लेकिन वैश्विक महामारी के बावजूद जो धर्म जागरण जैसे संगठन है, संस्थान हैं, math mandir हैं, मौन नहीं बैठे हैं, अपने अपने हृदय में अपने अपने स्थानों पर छोटे छोटे आयोजन करके और ram rajya का स्वागत कर रहे हैं।
शायद राम राज्य का स्वागत करना मतलब राम के आदर्श को प्रत्येक व्यक्ति व्यक्ति के मन मंदिर में बैठाना, ताकि उसका व्यवहार राम जैसा हो और इस प्रकार से भारत एक समर्थ राष्ट्र बने, विश्व गुरु बने, ऐसा शायद इनका प्रयास है। और यह आगे चल कर के और भव्य हो सकता है, लेकिन यहाँ जो ram bhakt हैं इस अवसर को यादगार ऐतिहासिक बनाने का प्रयास में लगे हैं, मौन रूप से, बिल्कुल सामान्य तरीके से और एक एक करके ज्योति से ज्योति जला करके और एक पूरे भारत के अंदर में एक वातावरण बनाने का प्रयास जारी है। कृष्णकांत, धर्म जागरण कार्यालय, सोनपुर।